दोस्तों आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में लगातार सीवी का संकर्मन बढ़ता जा रहा है बहुत सारे लोग रोजाना इसकी ज़द में आते जा रहे हैं और साथ ही साथ इसी सीवी के साथ साथ यानि की कोरोना के साथ साथ एक और नया जो है वाइरस हमारे देश में फैला हुआ है वो है नफरत का जब से सीवी आया है तब से लगातार वो जो दूसरे नफरत के वाइरस के लोग हैं वो लोगों के बीच माहुल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं वो चाहे सोसल मीडिया हो या फिर डिजिटल व्ला सामने आया है तब से लगातार शोसल मीडिया पर या डिजिटल प्लेटफॉर्म पर या फिर मेन स्रिमिंग मेडिया में लगातार अलग-अलग तरह की वीडियो शेयर किया जा रहे हैं और उसको आइडेंटिफाई भी किया जा रहा है लेकिन अगर आपके पास भी ऐ ऐसी कारवाई की जाएगी कि शायद आपको भी पता नहीं चलेगा और उसका खामियाजा आपको काफी अच्छे से भुगतना पड़ सकता है थोड़ा डीटेल से मैं आपको बताऊंगा लेकिन उससे पहले अगर आपको लगता है कि हमारे देश में भाईचारा की जरूरत ह है तो आप इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजे महरास्तर में आप सभी को पता होगा सबसे ज़्यादा सीवी इंफेक्टेड लोगों की संक्या बढ़ती जा रही है और वहां पर कैस्वेल्टीज भी हैं लेकिन मैं आपको बता दू हर कोई उद्धो ठाकरें ने शंदेश देते वे उनके खिलाफ कड़ी कारवाई करने की चेतामनी भी दी है साती सा सिर्व महरास्तरा की बात नहीं है खुद सरकारों की तरफ से कारवाई की भी जा रही है बहुत सारे लोगों को जेल भी बीज़ा जा रहा है मैं आपको बता देता हूं मुखमंतरी उद्धो ठाकरें ने शनिवार को शोशल मेडिया के माध्यम से लोगों को सम्वोधित किया और उन्होंने कहा समाज के कुछ घातक वाईरस भी है इसलिए मैं उनको बताना चाहता हूं और इशारा उनको इस तरफता कि जो लोग शोशल मेडिया पर या डि से तो मैं अपनी जनता को बचा लूगा लेकिन उसके बाद तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा पाएगा इसलिए कृपिया गलत वीडियो ना शेयर करिए आप उनका ट्वीट भी देख सकते हैं मैं उनके ट्वीट को बाकाइदा दिखा रहा हूं अगर आप भी महरास्ट से लेकर के बिहार से लेकर उंतर परदिश से लेकर के अलग अलग मध्य परदिश से लेकर अलग अलग राज्यों के रहने वाले हैं और इस तरह के कोई वीडियो को आप शेयर करते हैं तो पहले आप वोश्यार हो जाएए बिल्कुल भी ऐसे वीडियो को आप शेयर मत करें वो चाय हिंदू धर्म से रिलेटीड हो या चाय मुस्लिम धर्म से रिलेटीड हो या किसी भी धर्म से रिलेटेड हो अगर आप ऐसे वीडियो को शेर करेंगे जिसकी वज़े से लोगों के बिजनाफरत और भाईचा रहेगे तो आपके खिलाब पड़ी कारवाई की जाएगी जबकि अलग-अलग परदेशों के मुखमंतरी आकर के खूली चेताउनी दे रहे हैं ठीक है? इसके बारे में आपका कहके नहीं नीचे कमेट बॉक्स में जरूर बताइए इस वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें